दोस्तों, आज मैं आपको ठंड में गरीब का मिट्टी और पत्तों का घर कहानी सुना रही हूँ। पापा, बड़ी ठंड लग रही है, मेरे हाथ पैर जमे जा रहे हैं पापा। सोनू के पापा दिहाड़ी मजदूरी करके अपना घर चलाते थे, पर अभी उनके पास कोई काम नहीं था, वो बहुत गरीब थे। रामू की पत्नी की हालत भी ठीक नहीं थी, वो पाँच महीने की गर्भवती थी। ऐसी हालत में भी वो घर का सारा काम करती थी और ऊपर से इतनी ठंड। वो अपनी बेटी सोनू को दिलासा देते हुए कहती है, बेटा हम गरीब हैं ना, पर दो वक्त का खाना तो हमें मिल ही जाता है, हमें इससे ही खुश रहना चाहिए। और तुम्हारे पापा कोई कसर नहीं छोड़ते हैं कोई भी काम करने में। उस गांव के अधिकतर लोग गरीब ही थे, सबकी हालत रामू जैसी ही थी। सबको पता था कि अब ठंड और ज़्यादा बढ़ेगी और बारिश बर्फबारी भी होगी। सोनू की माँ मंजू सोनू को सुलाने के लिए लोरी गाती है। लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बताशा, मुन्नी करे तमाशा। गाते गाते मंजू की आंखों में आंसू आ जाते हैं। ऐसा कब तक चलेगा जी, एक बच्चा और आने वाला है, हम दो बच्चों का पालन पोषण कैसे करेंगे? हाँ मंजू, अभी काम भी तो नहीं है, काम मिले तो पैसे आए और पैसे ही तो से ही गर्म स्वेटर और रिजाई कंबल ला पाएंगे ना। मंजू रोते हुए कहती है, हम तो माँ बाप बनने के लायक ही नहीं हैं, जब हम इन्हें अच्छी तरह से नहीं पाल सकते तो हमें इन्हें दुनिया में लाना भी नहीं चाहिए। मंजू रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए कहती है, रो मत मंजू, हमारी ज़रूर सुनेंगे भगवान, एक ना एक दिन तो। फिर उसी रात बहुत ज़ोर से बिजली कड़कने लगती है। ठंड के कारण से वो सो नहीं पाए थे। अपनी बेटी को ठंड से कांपते हुए देखे जा रहे थे और फिर बादलों के कड़कड़ाने के बाद बारिश भी शुरू हो गई और वो भी ज़ोरदार वाली बारिश। उनकी झोपड़ी भी जगह जगह से टूटी हुई थी, सो बारिश का पानी अंदर से टपकने लगा। जैसे ही सोनू पर बारिश की एक बूंद पड़ी, वह उठ गई। माँ, ये क्या हो रहा है? अब तो बारिश भी पड़ने लगी है माँ, और ज़्यादा ठंड लग रही है माँ। पता नहीं बेटा, हम गरीबों की किस्मत में क्या लिखा है। अरे मंजू, तुम ऐसा करो, जल्दी से चूल्हे में आग जला लो, उससे ही थोड़े हाथ सेक लेंगे और उसी के सहारे बैठ जाएंगे। मंजू जल्दी से जाकर चूल्हे में आग जलाती है और वो तब आग के सहारे बैठकर हाथ सेकते हैं और अपनी ठंड दूर करते हैं। परंतु बारिश इतनी तेज़ थी कि उनकी झोपड़ी का एक हिस्सा टूटकर उसी चूल्हे पर गिर जाता है।
और फिर बारिश के कारण वो उसमें से आग बुझ जाती है। अब वो लोग घर में ही बारिश में भीगते रहे। रामू कहता है, अरे मंजू, मुझे तो लगता है कि हमारा पूरा घर ही गिरने वाला है, जल्दी बाहर निकलते हैं। हाँ जी, लगता तो यही है। फिर वो तीनों घर से बाहर आ जाते हैं और बारिश में भीगते रहते हैं। वहाँ सभी लोग ऐसे ही घरों में रहते थे, सो सभी अपने अपने घरों से बाहर आकर खड़े हो जाते हैं। तभी रामू का पूरा घर तेज बारिश के साथ गिर जाता है। वो तीनों एक पेड़ के नीचे खड़े हो जाते हैं। अब बारिश तो रुक गई थी, परंतु बर्फ़ गिरने लग गई थी। अब मंजू कहती है, हे भगवान, सारी मुसीबतें आज ही आएंगी क्या? हमारी रक्षा करो भगवान, थोड़ी हम पे दया करो। रामू ने देखा कि सोनू बुरी तरह से कांप रही थी। उसने सोनू के माथे को छूकर देखा तो उसे तेज बुखार था। वह खांस भी रही थी और उसकी आंखें भी लाल थी। रामू कहता है, हे भगवान, मैं अपनी बच्ची को कैसे बचाऊं? क्या करूं मैं, कहाँ जाऊं, कैसे क्या करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा है। मंजू ने सोनू को उठाकर अपनी गोद में ले लिया। किसी तरह वो रात कटी। सुबह उन्होंने देखा कि गांव के सारे घर ही टूट चुके थे और जो कुछ एक दो बचे थे उनकी हालत भी बस जर्जर ही थी। अब गिरे कि तब गिरे, किसी भी समय वो गिर सकते थे। सारे गांव वाले रो रहे थे, हे भगवान, सारी हमारी परीक्षा आज ही ले लोगे क्या? इतनी ठंड में हम कहाँ जाएं, क्या खाएंगे, कैसे जिएंगे? इससे अच्छा है तो है तू हमें मार ही दे। बच्चों की हालत भी बहुत ख़राब थी। रामू से यह सब देखा नहीं गया। उसने सारे आदमियों को इकट्ठा किया और गांव के साहूकार के पास गया। वो साहूकार इस गांव का सबसे अमीर आदमी था, सभी को वही काम देता था। सबने साहूकार के पास जाकर हाथ जोड़े और बोले, साहब हमें कुछ काम दे दो, हमारी हालत बड़ी ख़राब है, हमारे घरों में खाने को तक नहीं है और अब तो हमारे घर भी नहीं बचे हैं, ऊपर से हमारे घर टूट गए हैं, हम पर दया करो साहब। साहूकार बोला, इस बारिश और बर्फ़बारी में मैं तुम्हें क्या काम दे दूं? ऐसे में तो कुछ काम नहीं होता। कुछ पैसे ही दे दो साहब, हम लोग लोगों से अब ठंड नहीं सही जा रही है, ठंड से नहीं तो हम भूख से मर जाएंगे। अरे जिंदा रहकर भी तुम लोगों ने क्या कर लिया है? साहब हम आपके लिए ही तो काम करते हैं, अब आप हमारी मुश्किल के दौर में हमारी सहायता नहीं करेंगे क्या? ऐसे नहीं तो आप हमें कुछ उधार ही दे दो। नहीं नहीं, कुछ नहीं है, जाओ यहाँ से। रामू कहता है, उधार समझ कर ही दे दो साहब, चुका देंगे हम आपके पैसे। साहूकार कहता है, भाग यहाँ से, तुम्हें एक रुपया भी नहीं दूंगा, तुम लौटाओगे मेरे पैसे। साहूकार ने वहाँ से सबको भगा दिया। उसका घर एक नहर के पास था और बहुत बड़ी जगह में उसका घर बना हुआ था। साहूकार रोज़ अपनी छत से नहर को देखता था, क्योंकि उसे किसी प्रकार की कोई दिक्कत तो थी ही नहीं।
सारे गाँव वाले तो भूखे थे, ऊपर से उनके घर भी टूट गए थे। आग जलाने की लकड़ी, उपले, यहाँ तक कि माचिस भी बर्फ़ के नीचे ही दब गई थी। सारे गाँव वाले इस आफत में फंस गए थे और उन्हें इससे निकलने का कोई रास्ता भी नहीं दिख रहा था। रामू और मंजू बड़े परेशान थे कि अब इससे ज़्यादा और क्या बुरा होगा हमारे साथ। तभी मंजू ने देखा कि सोनू की सांस नहीं चल रही थी। अरे सोनू, क्या हुआ बेटा, उठो, कुछ बोलो बेटा, क्या हुआ तुम्हें, जवाब दे सोनू, सोनू। रामू भी बोलता है, सोनू मेरी बच्ची क्या हुआ, बोल कुछ बोल सोनू, सोनू। पर सोनू ने कोई जवाब नहीं दिया। सारे गाँव वाले रोने लगे। रामू ने सोनू को एक बड़े से पत्ते और एक मिट्टी से ढक दिया। गाँव वाले कहते, लगता है आज भगवान हमसे कुछ ज़्यादा ही नाराज़ है। रामू भी कहता है, पता नहीं भाई, पर अगर ऐसे ही चलता रहा तो पंद्रह दिन में हम सब मर जाएँगे। सारे गाँव वाले बहुत परेशान हो जाते हैं। तभी मंजू के पेट में दर्द होने लगता है। तभी सबने देखा कि जो पत्ता सोनू के ऊपर ढका था वह हिलने लगा। सारे गाँव वाले चौंक गए। पत्ते को हटाकर देखा तो सोनू उठकर आ गई। अरे बेटी, मेरे बच्ची। सोनू, रामू और मंजू की तो खुशी का कोई ठिकाना ही ना रहा। माँ, मैं मर नहीं गई थी, मेरी सांस ठंड के कारण बंद हो गई थी, पर मिट्टी की गर्माहट से मुझमें सांस आई और मेरा बुखार भी ठीक हो गया और मैं होश में भी आ गई। रामू, अरे वाह बेटा, ये तो किसी चमत्कार से कम नहीं है। सारे गाँव वाले भी खुश हो गए। सोनू ने कहा, क्यों ना पापा हम मिट्टी और पत्तों से घर बना ले, क्योंकि मिट्टी और पत्तों से ही मुझे गर्माहट मिली थी। अगर हम ऐसा घर बना लेंगे तो हमें ठंड नहीं लगेगी। ये बात सारे गाँव वालों को पसंद आई और फिर सब सारे गाँव वाले पत्ते, मिट्टी का, घास फूस का इंतज़ाम करने में जुट गए। और कुछ ही घंटों की मेहनत के बाद सारे गाँव वालों ने अपने लिए छोटे-छोटे से घर बना लिए। अब वो उनको गर्माहट देने लगे। लोग उनमें उन्हें ठंड का एहसास नहीं हो रहा था। सोनू बेटा, तुमने बिल्कुल सही आइडिया दिया है, ये तो घर गर्म रहता है, अब यही घर हमें ठंड से बचाएगा। उस रात फिर से जोरदार बारिश हुई, परंतु इस बार बारिश का पानी अंदर नहीं घुस पाया और दूसरी तरफ नहर का बाँध टूट गया ज़्यादा बारिश के कारण, और उस साहूकार का घर नहर में बह गया और वह साहूकार भी बह गया। इस तरह गाँव वालों ने मिट्टी और पत्तों के घर से अपने आप को ठंड से बचा लिया और खुशी-खुशी रहने लगे। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.